अल्री लेसंन है, लेट का, लेट के दो यूज होते हैं, एक हमने इसका यूज already कर लिया है, जो पहला इसका यूज है, वो होता है to propose, उसमें मैंने आपको सिखाया था कि propose कैसे करते हैं, अब आज जो हम letter कर रहे हैं ये proposed वाला letter नहीं है, ये letter है अलोव वाला, यानि कि आज् हिंदी में नुबात करते हैं तो बनता है अनुमति देना, आज्या देना तो लगता है कि कोई बड़ी उपादी वाला किसी छोटी उपादी वाले को allow कर देगा, तो ऐसा नहीं है अब हम allow शब्त को अगर हिंदी में नुबात ना करें उसका meaning समझें, तो उसका meaning होता है किसी को कुछ करने देना, उसको allow करना कि वो काम गरे, उसको रोकना नहीं अब जैसे मैं आपको पढ़ा रहा हूँ और पीछे से रहमत आ जाए मेरी बेटी, और वो मेरे गले में हाट डाले बोले, पापा, मेरे साथ खेलो ना, मैं बोलू मा बेटा अभी मेरा सेशन चल रहा है अभी disturb मत करो, मुझे पढ़ाने दो पढ़ाने दो मतलब मेरे को allow करो कि मैं पढ़ाओ, यहाँ पर मेरे को disturb कर रहे हो अब मैं बोलने लगा मान लो मैं किसी बेहन को पढ़ा रहो, अब बेहनों को पढ़ाना बड़ा मुश्किल है क्योंकि आप बोलोगे वो टोकेगी यह तो zoom का भला हो कि यहाँ पर mute का option है मेरे पास तो आप बोलोगे वो टोकेगी फिर बोलोगे वो फिर रोकेगी तो अब मैं क्या बोलोगा कि पहले मुझे बोलने दो आप सोचते हो मैं ऐसी jokes में बाते बोलता हूँ एक लेडी को मैं पढ़ाता था एक लेडी थी दीवानी सी तो सच में दीवानी थी बिचारी उसको मैं जो भी पढ़ाता था ना हुख और में आपको बदल लिया मैं हुख बोल। और भाट कि पाता था वह बोलगती रहती है फिर वो बोलते लगते थी यह होता है वो होता है मैं बस इशारा करता रहता हूँ ऐसे जब वो शान्त होती थी अपनी 10-15 ऑप्शन से कि फिर मैं समझाता था कि यह होता है तो अगर कोई ऐसा बंदा आपको मिल जाये तो आप क्या बोलोगे कि भाई मुझे बोलने दो यानि म मुझे मेरी इच्छा से शाधी करने दो मुझे जीने दो मुझे मेरी जिंदगी जीने दो मुझे बहुत प्यार करता है पिर शाधी बाद उसी ओरत हो को कहता है अरे यार तो मेरा घला भूट रणίν मुझे बोलने दो अब इसको हम टन्स्में अलग घंसे भी Ruby चेंज कर सकत और यह मुझे जाने देगा, यह आगे सिखेंगे, तो अभी मैं आपको let का meaning समझा रहा था, let का meaning होता है, किसी को कुछ करने देना, आने देना, जाने देना, देखो किसी भी verb के साथ आप देना लगा दो, जैसे खाना, पीना, सोना, जागना, अब इसमें देना लगा दो, खाने देना, पीने देना, सोने देना, जागने देना, यानि कुछ भी करने देना तो आने देना, जाने देना, पीने देना, खाने देना, सोने देना, कुछ भी करने देना कि मैं मुंबई ही गया आतिफ के भंगले के बाहर पहुंचा है तो मुझे आर्वा आतिफ को तो मैंने पढ़ाया हुए मुझे लिगिन इक जैसी मैं इसके बंगले के ँदर पर जाने लगा मुझे बिसनोर बैडशिक न होते हैंseason अब जैसी उसने मेरे paso रोका मैंने का जो जानती है आतिफ मेरा स्चूड़ेंट है मैंने आतिफ गेट की पर जा है, वो मुझे अंदर नहीं आने दे रहा है, यानि वो मुझे अलाओ नहीं कर रहे हैं कि मैं अंदर आऊँ, कहता है सर अब अमन को फोन दो, अब अमन गेट की पर था, मैंने अमन को फोन दिया, अमन ने मैंने का लोग साब से बात करो अमन कहते है जिस आप मेरे सर है इनको अंदर आने दो आने दो मतलब इनको एलाओ करो कि ये अंदर आ जाए समझ मैं है अब मैं अंदर गया तो इसने बहुत सारी चीज़े मेरे आगे खाने भी नहीं रखी कि मैं खाना खाने लगा तो इसकी पत्री बोलने लगी, तो allow करो कि वो खा ले, So that is, खाने देना, बोलने देना, बैठने देना, जीने देना, पढ़ने देना, सोचने देना, जैसे हम बोलते हैं आप सोचने दे में दो अब वोको टोग रहाए गते हैं आप सोचने दे आइडिया सोचने दे तो सोचने देना तो ऐसे cases में कुछ भी करने देना means let अब let का rule क्या है? let का rule है कि let के बाद हम object लगाते हैं sentence का जो object होगा वो let के बाद आएगा यानि कि वो विक्ती जिसको आप कुछ करने दोगे जैसे मैंने का मुझे जाने दो तो मुझे object है उसे खेलने दो तो उसे object है ठीक है? उसके बाद verb की first form तो let plus object plus first form of the verb इसमें verb की first form लगाने यह let जो है वो एक जैसा tense आईगा वैसे हम इसको change करेंगे अभी जो live telecast आपके सामने चल रहा है उस पर तवज्जो दो copy किताबों को छोड़ दो समझो बात को यहाँ पर ध्यान दो मैं अभी पढ़ा रहो भी आप copy किताब में लगे पढ़े हो जो मैंने PDF दे जाए और जब यह class खत्म हो जाएगी तो आप सोचोंगे सर क्या कह रहे थे अभी मेरे को जी लो मेरे बाद copy को जी ले लो तो English आज़े लो ठीक है तो ध्यान रोखो अब एक example लेते हैं तो मैं आपको बतारता है कि जो letter according to tense change होता है अगर ताओ रहा गया तो present indefinite हो गया लेट की first form लगा देंगे continuous आगया तो letting कर देंगे इस है मार के बाद perfect आगया तो let की third form लगा देंगे तो जैसा tense होगा let को उसी साबसे हम modify कर दें उसके बाद object और first form वह वैसेगा वैसा ही रहेगा उसके कोई परिवर्तन में आएगा अब जैसे पहला sentence है मुझे खाने दो मुझे खाने दो जैसे मान लो आदमी खारा और जब आदमी खाता हो और तें शिकायते लेके बैठ जाती है अपने husband को जो बहने हैं बच्चे भी हैं ध्यान रखना मम्मी पापा बताने ये बाते समझाते ने समझाते आई डोगने पर समझानी ज़रूर चाहिए लड़कियों को ये पता होना चाहिए जब husband घर पे आए उससे कोई शिकायते मत करो खाने पर बैठे उसको प्यार से खाना लाओ कोई शिकायते मत करो कोई कलेश कोई मूँ मत सुझाओ आदमी खाने के लिए पूरी जिन्दगी पागलों के तरह काम करता है उसको खाने ही ना धंसे नसीब हो तो भी कलेश वाला नसीब हो तो क्या किया फिर उसमें जिन्दगी फिर ओफीस में मिलेगी उसको जो कहेगी सर आप सर पकड़ के बैठे हो everything is all right वो लेगा नहीं नहीं चलो सर let's have coffee कॉफी पीने जाएगा फिर क्योंकि आप तो कॉफी पे कलेश करते हो फिर बाहर की coffee उसको आदत पढ़ जाएगी अब समझ जाओ आगेगी कहनी क्योंकि इंसान को चाहिए emotions और ते आते बोलेगी मैं न बहुत सहरी हूँ मैं अपनी बम्मे के घर पे जारी हूँ next Sunday को मैं बता रही हूँ मारी मा के न पाने नहीं मैं सेंसकती हूँ और वो बिचारे को खाना खाने दो पहले है खाने के बाद उसको चैन की सांस लेने दो फिर बात करना थो पोड़ी को समझ में आते office में कितनी इंसान आदमी problem जेलता है फिर घर पे है फिर बीवी की जेलता है तो ये बहने जो हैं ये बच्चे जो हैं लड़कियां ध्यान रखना मेरी बात जो बच्चे हैं वो बाप की तरह समझ लो जो मेरी उमर के हैं वो भाई की तरह समझ लो तो ये बात याद रखना खाने के टब कभी कलेश मत करना ना ही कभी मूँ सुजाना, प्यार से, महबबत से खाना खिलाना, बहुत हद तक वो कहीं जाएगा नी, आपके साथ ही रहेगा, तो अब उसने क्या गहा, कि मुझे खाने दो, कलेश लेके बैठी के हो दो, तो मुझे खाने दो, तो let, उसके बाद object मी, फिर वर्क की फर्स फर्म eat, तो let me eat, यह imperative form है, इसलिए हमने let से शुरू किया, तो मुझे खाने दो, let me eat, मुझे जाने दो, let me go, अब एक बार ही मान लो, जस्विंदर की लडाई हो गई, ऐसा हुआ, मैं तिलक नगर में रहता था पहले, तिलक नगर में, तो वहाँ पर सुबह सुबह पांच बजे ने, बिनाइन पैंड के सदार जी थे, वो लड़ रहे, और ऐसा skeleton के उपर बिनाइन जैसे चड़ी होती है, ऐसी उनका शरीर था, मैं भी उपने आपको मोटा फिल करना था, उनके आगे, और पांच बजे वो कलेश कर रहे हैं, और ऐसे सीना लिगा है, तुम मैंनों इत्हे मारे है, फिर उत्हे मारे है, मेरे पुत्नों मैं छड़ा आनी तैनू, सुबह पांच बजे लड़ रहे हैं, हम मान लो, ऐसा अदमी आपके पास आजाए, और बोले कि मैं चलता हूँ, मुझे उसको पीटने दो, तो लेट मी बीठी, मुझे जाने दो, लेट मी गो, मुझे आने दो, लेट मी कम, मुझे लिखने दो, लेट मी राइट, जैसे गुस्सा आता ना बहले बारी, अब एक बंदा बोल रहा है, दूसरा शान्त बैठा हुए, अब जो शान्त बैठा हूँ, उसको एक दो बोलेंगे, भाई तो जवाब क्यों ने दे रहा है, क्योंकि दुनिया को तमाशे में वजा आता है, आप शान तो बापको शान नहीं नहीं के, उसे रोने दो, let him cry, मेरी दो चीजें हैं, जो मैं बड़ा सकती से फॉलो गरता हूँ, मैं किसी को हसते हुए नहीं रोकता और मैं किसी को रोते हुए भी नहीं रोकता, कभी चुप नहीं कराता, तो रो, कोई रोनो होते हैं मेरी क्लास में, कई बार ही ऐसी हुआ है, आउनलें में भी हो जाता है, कि कोई ऐसी बात चलती है, और सुटेंट रोने लग जाते हैं, इमोशनल हो जाते हैं, जब आफ लेंग में होता था, मैंने कभी चुप नहीं कराया, और ऐसे, मैं कहता था, रोलो, और रोलो, खुल जा, निकालो, और वो सोचते थे कि सर चुप करेंगे, तो ऐसे, मैं कहता है, रोलो, खुल आज़ान होते हैं, यह चुप क्यों नहीं करा रहा, आसपास माले रोगते हैं, मैं आण नहीं हटाओ, रोने दो इसको, बदो मिर्ट में अपने अप चुप, मिरको एक बड़ी किसी ने फोन पे बात बात करी, आइंगे हुए इस टैम मैंने का मुझे मालूम है मैं में चुपने करा रहा है रो खुल के रो जब चुपो जाो भी तब हमें बिन बात करेंगे नौका जटनीं जएंह द्रफिट हो गई cat कोई नहीं सन चुप कर आता है और नहीं अग्हाद हुнutan सब्सक्राइब cry, ठीक है, अब इसको एक next sentence में देखते हैं, वह मुझे खाने देगा, future indefinite, वह मुझे खाने देगा, गागे, अब अमन चिप्स लेके आया, तो नमन ने बोला, अमन को, कि अमन सर तर को चिप्स नहीं खाने देंगे, अमन कहता है, नहीं वो तो खुद खाते हैं, वो खुद भी खाएंगे, और मुझे खाने देंगे, तो वह मुझे खाने देगा, he will, गागे गी future indefinite, he will, will के बाद first from let, he will let me object and then first from eat, he will let me eat, वह मुझे खाने देगा, वह मुझे जाने देगा, he will let me go, वह मुझे लिखने देगा he will let me write वह मुझे बोलने देगा he will let me speak जब रहमक पैद होए ना तो डॉक्टर ने कुछ बत्तमीजी ऐसे करी बत्तमीजी से बोला मैंने उसकी होडी में कम्प्लेंट कर दी अब जब मैं कम्प्लेंट करके आया उस लेडी को बहुत है senior को वो पूरे उस department की head थी तो उसको हुआ कि नहीं मेरा staff ऐसे नहीं कह सकता मैं कम्हें कहा है आप आये अब वो आये जब उसने मेरे को फिर बुलवाया ward में से तो करने लेकिस तर यह तो मना कर रहे है मैं मुझे पता था यह औरद है मैं कुछ समझाओंगा तो यह बोले की बीच में मेरी बात में होने देगी इसलिए मैंने उसको बोला मैंने simple sentence में बोला मैंने कम है do I have uninterrupted two minutes क्यती है yes no कौन बोलेगा क्यती है yes मैंने बोला दूसरे sentence में उसमें टोका मैंने कम है मैंने आपको कहा था uninterrupted two minutes चुप हो गई भई थे फिर मैंने बोली इतनी बाश पिर उसके बाद नहीं बोली हो फिर उसके sorry feel क्या बाद गए तो वह मुझे बोलने देगी she will let me speak वह मुझे खाने देगा he will let me eat वह मुझे जाने देगा he will let me go वह मुझे देखने देगा he will let me see समझ मैं है वह मुझे खाने दे रहा है continuous अब अमन को phone आया आतिफ का कहता है भी तू chips लेके क्या था जा हो कहता है मैं तो सर के साथ खा रहा हू वह मुझे खाने दे रहे है मना ही नहीं कर रहे है तो वह मुझे खाने दे रहा है continuous he is letting यहाँ तक present continuous है he is letting अब let के बाद let का rule चलेगा let me eat so he is letting me eat तो let according to tension जोगा गागेगी के साथ will let रहा है के साथ is my letting तो let is changed according to tense और फिर उसके बाद object और first form वैसे ही रहेगा तो वह मुझे आने दे रहा है he is letting me come वह मुझे लिखने दे रहा है he is letting me write वह मुझे पीने दे रहा है he is letting me drink वह मुझे खाने दे सकता है अब सकता है आर वह मुझे खाने दे सकता है he can Let me eat Can के साथ first time He can let me eat वह मुझे जाने दे सकता है He can let me go वह मुझे लिखने दे सकता है He can let me write वह मुझे नाचने दे सकता है He can let me dance उसने मुझे खाने दिया था Next sentence किया दिया मैंने आपको उसने मुझे खाने दिया था past perfect दिया था, लिया था, चुका था, चुके थे so he had let had के बाद let की third form वो let ही होती है so he had let me eat आएगी let के बाद object और first form ही आएगी ऐसे नहीं past perfect है तो let के बाद भी third form eaten लगा दो let के बाद object and first form वो वैसे ही रहेगा, बार बार repeat कर रो so that it should enter your mind so उसने मुझे खाने दिया था he had let me eat उसने मुझे जाने दिया था he had let me go उसने मुझे लिखने दिया था he had let me write उसने मुझे पीने दिया था he had let me drink समझ गया है फिर वै मुझे खाने देता है ता और हा, अब ये present indefinite हो गया ताव रहा, वह मुझे खाने देता है He lets me eat क्योंकि present indefinite में अगर He आ जाए, तो वर्ब की first form plus ऐसोरी यह ध्यान रखना let's apostrophe वाला नहीं है क्योंकि यह first form के साथ ऐसोरी यह है, He lets me eat वह मुझे जाने देता है He lets me go शादी के बाद मेरी वाइफ पूस्ती थी जैसे कुछ कई partner जाने वेसको जादा जाती नहीं है यह कुछ और भी बात, जैसे वो खरीद मैं मैं गया तो मेरे से पूछा मत करो तुम्हे कोई permission की जुरत नहीं है जस्ट कर लो, खतम काने मेरे को मत पूछो, मैं कोई कहीं का बादशाह खान नहीं हूँ, या कोई उस्तात नहीं हूँ मैं, कि मेरी permission भी तुम्हें जुरत है समझ मैं है, तो अब मान रो, उसकी सहीली क्या बोली कि भाई, तेरे हजबन रोपता नहीं है, वो कहेगी, नहीं वो मुझे जाने देते हैं, he lets me go, मैं मुझे खेलने देते हैं, he lets me play, समझ मैं है, तो let मतलब कुछ भी करने देना, बेख बरी, पूरा रिवाइस करा तो, let मतलब होता है, आने देना, जाने देना, खाने देना, पीने देना, यानि कुछ भी करने देना, let according to tense change होगा, it is a verb, इसकी फॉर्म होती है लेट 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 और लेट के बाद object and then first form of the verb वह मुझे खाने देता है He lets me eat वह मुझे खाने दे रहा है He is letting me eat वह मुझे खाने देगा He will let me eat उसे मुझे खाने देना चाहिए He should let me eat उसे मुझे खाने देना चाहिए था चाहिए था उसुड़ है फ्लस थर्ट फॉं He should have let me eat वह मुझे खाने दे रहा था He was letting me eat वह मुझे खाने दे सकता था He could let me eat वह मुझे उसने मुझे खाने दिया He let me eat उसने मुझे नहीं खाने दिया He did not let me eat वह मुझे नहीं खाने देता है He does not let me eat Let helping verb नहीं है वह verb है अब negative sentence में कई बारी लोग क्या करते है He let's not me eat यह दिलत है Not का प्रयोग helping verb के बाद होता है तो He does not let me eat अब does क्यों हो क्योंकि ता हो रहा जों से भी tense में होगा उसी sentence के helping verb के बाद not लगाना है ठीक है तो ध्यान टकना है जब भी यह करने देने वाली sentence है आने देना जाने देना तो हमने let लगाना है let का यहां पर मतलब है to allow somebody to do something यानि कि किसी को कुछ करने देना अब इसको समझना है और इसको अपनी day to day life में अच्छे से ध्यान से use करना अब किसी को कुछ doubts है तो पुछलो भाई का होगे लए खुजली भाई का होगे लए क्या खलास होगे लए आप उनकी तरफ से ये lesson है न खुजली करके खलास होगे लए